ओम प्रकास राजबर को लगा बड़ा जटका सुभास्पा के राष्ट्यू पाध्धच सहित कई लोगों ने छोड़ी पार्टी सुहेल देव भारती समाज पार्टी के मुखिया ओम प्रकास राजबर को बड़ा जटका लगा है उनकी पार्टी के राष्ट्यू पाध्यच सहीद करीब 30 लोगों ने पार्टी से बगावत कर दी है पार्टी छोड़ने वाले इन लोगों ने ओम प्रकास राजबर पर कई आरोब भी लगाए है ओम प्रकास राजबर के खिलाप उनकी ही पार्टी सुभास्पा में बगावत की फूट पड़े हैं पार्टी के राष्ट्यू पाध्यच सहित अन्य तमाम पदाधिकारियों ने पार्टी से सुमवार को अपने पत से इस्तिफा दे दिया है कहा जा रहा कि पदाधिकारियों और कारिकरताओं की उपेच्छा में मुक्तार अन्सारी के कहने पर इन लोगों ने पार्टी छोड़ने का फैस्रा लिया है ओम प्रकास राजबर के करीबी 2017 के विदानसवा चुनाओं में महु सदर विदानसवा स्यूट से सुभास्पा के प्रत्यासी रहे महेंद्र राजबर ने पार्टी के पतक्यारिया और बागी नेताओं के साथ महु के गाजी पूर्ती रहा पर प्रेस्वारता करिया जानकारी दी है प्रिस्वार्ता के दौरान बागे नेताओं ने ओम प्रकास राजभर मुर्दाबाद और महिंद्र राजभर जिंदाबाद के नारे भी लगाए जहां एक तरह पकले स्यादों से अलग होने के बाद वाई स्रेडी की सुरच्छा प्राप्त कर के ओम प्रकास राजबर अपने समाज के एक बड़ा नेता होने का दावा कर रहे थे वहें दूसरी तरह पार्टी में इस प्रकार की फूट से उनके सामने दिक्कात आ सकती है सुभास्पा के राष्टी उपाध्यच और मौ सदर बिदान सभा के पूर प्रत्यासी महंद्र राजबर ने कहा कि सबी कारकास राजबर अपनी लडाई से भटक चुके हैं कारकरताओं की उपेच्छा हुई है इसलिए हम सभी पार्टी से 25 से 30 की संख्या में समोहिक इस्तिफ़ा दे रहे हैं उन्होंने कहा कि जब कोई भी कारकरम करना होता है तो कारकरताओं को उससाहित करके कारकरम को सफल बनाने की तयारी करते हैं जब कारकरता के सम्मान की बात आती है तो उन्हें नहीं पूछा जाता है नहीं उनसे राय ली जाती है बस दो से तीन लोग निडल लेते हैं उन्होंने कहा कि राजबर अपने बड़े भाई मुकतर अंसारी से भी राय लेकर पार्टी चलाते हैं इसलिए हम सभी कारकरताओं क इस सवाल पर महेंद्र ने कहा कि इस्तीफे का कागत जैसे ही आपको दूँगा वैसे ही अपने सिर से टोपी अटा लूँगा इसके बाद प्रेस वालों को इस्तीफे का लेटर दे कर सिर से टोपी सोहल देव भरती समाज पार्टी की टोपी उतार कर रख दी बीडियो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले और पेज को फालो जरूर करें